घर पहुंचने के बाद मैं सूची पढ़ के दिखाऊंगा, हैं? थैली में सभी वस्तुएं लाए हैं या नहीं ये देखेंगे।
ठीक है, चलेगा।
अजय, मैं सूची पढ़ता हूँ, तुम एक एक वस्तु थैली से निकाल के यहाँ रखो। हम्म? रवा, अरहर की दाल, छोले, नमक की बैग एक किलो की,
हाँ।
एक साबुन की टिकिया और अगरबत्ती के दो डिब्बे।
साबुन की टिकिया है और अगरबत्ती के दो डिब्बे हैं।
पड़ोस वाली चाची जी को भी एक चाहिए, इसलिए एक ज़्यादा लिया मैंने।
अच्छा, लेकिन ऐसे अलग अलग नाम क्यों? एक मोगरा है और एक चंदन है।
चंदन बहुत महंगा रहता है, इस कारण चंदन की अगरबत्ती भी महंगी रहती है।
लेकिन तुम्हें कीमत कैसे मालूम पड़ी?
ये देखो, इस गश्ते पर लिखी है।
हम्म।
अभी मुझे बताओ, इस दूसरे डिब्बे की कीमत कितनी है?
यहाँ रुपये सत्तर लिखा है।
हाँ, चलो अब हम रसीद देखेंगे, चलेगा?
लेकिन भैया, रसीद यानी? हम सब सामान लेते हैं तो दुकान वाला हमें थैली में भर के देता है और हम थैली लेके घर में वापस आते हैं।
हाँ बराबर है, लेकिन बराबर कितने पैसे देने पड़ते हैं ये हमें दुकानदार बताता है और इस कारण ही वो रसीद तैयार करता है। ये देखो, ये है रसीद।
भैया, मुझे भी देखनी है।
हम्म, ठीक से पकड़ो, बहुत महत्वपूर्ण चीज है ये।
जी हाँ।
ये देखो, इसे कहते हैं रसीद। हमने क्या क्या लिया इसकी दुकानदार ने भी एक सूची बनाई, यानी एक ही कागज के बाएं बाजू में एक के नीचे एक नाम लिखे, उसके सामने दाहिनी बाजू में उस वस्तु की कीमत लिखी। सभी सूची बनाने के बाद उन्होंने एक आड़ी रेशा निकाली, फिर कुल मिला के ऐसा शब्द लिखा, फिर सभी अंकों को जोड़ दिया। ये हो गई रसीद की रकम। वही ये रसीद है।
दिखाओ। अरे, चाचा जी ने अगरबत्ती के पुड़ियों की कीमत अलग अलग लिखी है।
अभी आई बात समझ में, वस्तुओं की कीमत क्यों देखनी चाहिए?
हाँ हाँ।
वस्तुओं की कीमत पता चली तो रसीद बराबर है या नहीं, ये जांचना आसान होता है। रसीद में उसकी कीमत लिखनी पड़ती है, कभी-कभी वो रह जाती है।
इस कारण हमेशा रसीद लेना महत्वपूर्ण बनता है। और कैसा है, इस रसीद पर दुकान का नाम भी लिखा है, वैसे पता और दिनांक भी लिखा है।
मैं दीदी के साथ मॉल में गया था ना, तब वहाँ के भैया जी ने ऐसे हाथ से रसीद नहीं बनाई थी। उसने कुछ बटन दबाए और यंत्र से एक बड़ी कागज़ की पट्टी निकली।
अरे हाँ, अभी बहुत सारी जगहों पर ऐसे रसीद तैयार करने वाले यंत्र ही इस्तेमाल करते हैं। कुछ जगहों पर संगणक पर रसीद तैयार की जाती है। है ना मज़ा? मुझे बताओ तुमने कौन कौन सी रसीद देखी है?
हम्म, दूध की रसीद और होटल की रसीद, हम्म, बिजली की रसीद और हाँ पेपर की तथा वर्तमान की रसीद। हम होटल में खाने के लिए गए थे तब तश्तरी में रसीद रखी थी ना?
हाँ बराबर। तो ऐसी अलग अलग रसीदें हमें मिलती हैं, ठीक है? उसके पैसे हमें देने पड़ते हैं। लेकिन पैसे देने से पहले क्या करना पड़ता है?
रसीद का पैसों का जोड़ देखना पड़ता है। मैं एक रसीद तैयार करके देखूं?
हाँ करो। मैं तुझे वस्तुओं की सूची बताता हूं और उनकी कीमत भी बताता हूं, चलेगा?
हाँ ठीक है।
हमने क्या सीखा? दुकान में वस्तुएं खरीदने के बाद, होटल में खाना खाने के बाद हमें कितने पैसे देने हैं ये समझने के लिए रसीद आवश्यक होती है। रसीद पर दुकान का नाम, पता तथा दिनांक भी लिखा होता है। बाएं बाजू में सूची लिखी होती है, उसके सामने वस्तुओं की कीमत लिखी जाती है। सब सूची पूरी होने से रकम का जोड़ करते हैं। करके देखिए। अलग अलग रसीदें इकट्ठा करके वे कैसे लिखी है इसका निरीक्षण कीजिए।